नमस्कार, Rare Collection YouTube channel में आपका स्वागत है। यदि आपके पास Old Coin और करेंसी नोट का कलेक्शन है और आप उसे घर बैठे सेल करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए ही है। वो लोग जो एग्जीबिशन में जाकर या ऑनलाइन किसी वेबसाइट पे क्विकर ओएलएक्स पे सेल कर सकते हैं, उनके लिए ये वीडियो नहीं है। वो लोग एग्जीबिशन में जा सकते हैं, लेकिन अगर आप घर बैठे सेल करना चाहते हैं और हैंड टू हैंड कैश लेना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। इसमें कोई भी अकाउंट नंबर देने का, एटीएम कार्ड नंबर देने का कोई भी प्रॉब्लम यानी इस तरह की कोई भी प्रोसेस नहीं है। ना तो किसी एप्लीकेशन में यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन करने के लिए बोला जाएगा। यहाँ पर आप डायरेक्टली बायर से संपर्क कर सकते हैं। कैसे संपर्क करना है, कैसे आपको मैसेज करना है, नोट और सिक्के की फ़ोटो भेजनी है, वो सभी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में पूरा डिटेल में बताऊंगा। तो वीडियो आप लोग पूरा देखिएगा। देखिए यहाँ पर Rare Collection चैनल पर हम नोट और सिक्के से रिलेटेड ट्रस्टेड इन्फॉर्मेशन लेकर आते हैं। ट्रस्टेड बायर जो हमसे कांटेक्ट करते हैं, जिन्हें नोट और सिक्कों की डिमांड होती है, और हम उनसे पहले ही बोल देते हैं कि आपको जो नोट और सिक्के मिलेंगे उसके लिए आपको होम कलेक्शन करनी होगी। यानी कि जो सेलर है, जो सेल करना चाहते हैं, उनके घर से आपको नोट और सिक्के लेने हैं और उनके हैंड टू हैंड कैश में देना है। क्योंकि कई बार कुछ लोग ऐसे होते हैं जो चेक दे देते हैं और चेक देने के बाद वो तो वहाँ से नोट और सिक्के लेकर चले जाते हैं, और कई बार वो चेक फर्जी होता है, उस चेक में बैलेंस नहीं होता या उस चेक का कोई जो डिटेल होता है वो बैंक से कोई लिंक नहीं होता। तो ऐसे में जो कीमती नोट और सिक्के हैं वो लोगों के लॉस हो जाते हैं और फिर उन्हें पैसा नहीं मिल पाता है। तो इसीलिए हम बायर से बोल देते हैं कि आपको जो है होम कलेक्शन करनी है और कैश आपको देना होगा। तो जो बायर इस पर एग्री करता है हम उसके लिए वीडियो बनाते हैं, और जो बायर एग्री नहीं करता वो बोल तो हम उसके लिए वीडियो नहीं बनाते हैं। तो यहाँ पर चलिए आपको बताते हैं कि कैसे आप जो है इनसे संपर्क कर सकते हैं, किस नोट और सिक्के की डिमांड है इनके पास। ये भी ज़रूरी है कि किस नोट और सिक्के की डिमांड है। अगर आप जो नोट और सिक्के की डिमांड है अगर उसकी फ़ोटो आप इसे सेंड करते हैं तो ये लोग नहीं खरीदेंगे फ़िलहाल। हालांकि बहुत बड़े बायर हैं, खरीदेंगे, लेकिन जब डिमांड आएगी तब खरीदेंगे। तो बेहतर ये है कि जो नोट और सिक्के अभी डिमांड में है उसकी फ़ोटो सेंड करें और वो नोट और सिक्के पहले सेल करें। बाकी के जो नोट और सिक्के उसे आप होल्ड करके रखिए और कुछ दिन बाद सेल कीजिए। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, Rare Collection YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। वीडियो को लाइक कीजिए और नीचे कमेंट करके बताइए कि आपके पास कौन से नोट या सिक्के हैं जिसको आप सेल करना चाहते हैं, क्योंकि कमेंट करने से काफ़ी फ़ायदा होता है। अभी मतलब आज के डेट में हम लगभग पाँच ऐसे लोग थे जिनके नोट और सिक्के सेल करवाए हैं, वो भी कमेंट के थ्रू। जी हाँ, पाँच लोगों के नोट और सिक्के हम आज कमेंट के थ्रू सेल करवाएं, तो कमेंट जरूर कीजिएगा। चलिए मैं आपको आगे नोट और सिक्के बताता हूँ, साथ ही यहाँ पर मैं आपको बताऊँगा कि कैसे आप इनसे संपर्क कर सकते हैं।
उसके बाद यदि आपके पास इंदिरा गांधी या जवाहरलाल नेहरू वाले पचास पैसे या पाँच रुपये या कोई भी वैल्यू के सिक्के हैं तो उसको यहाँ पर आप तीस हज़ार रुपये तक में सेल कर सकते हैं। जी हाँ, तीस हज़ार रुपये तक आपको इस सिक्के के मिल सकती है, इंदिरा गांधी और जवाहरलाल नेहरू वाले। कुछ सिक्के में आपको जवाहरलाल नेहरू में टोपी पहना हुआ दिखेगा, तो अगर टोपी वाले सिक्के हैं तो उसकी कीमत पचास हज़ार रुपये जाती है और बिना टोपी वाले की कीमत तीस हज़ार रुपये है। एक सिक्के की मैं आपको बता रहा हूँ। यहाँ पर कीमत थोड़ी कम ज़्यादा हो सकती है, मार्केट के रेट के हिसाब से ये जो है कीमत घटती बढ़ती रहती है। तो अभी जो चल रहा है वो मैं आपको बता रहा हूँ।
उसके बाद यदि आपके पास डॉक्टर भीमराव अंबेडकर वाले सिक्के हैं, चाहे वो किसी भी वैल्यू को दस रुपये, पाँच रुपये, दो रुपये, जिस भी वैल्यू के सिक्के आपके पास मौजूद है, उसको आप यहाँ पर सेल कर सकते हैं साठ हज़ार रुपये के पर पीस के हिसाब से। जी हाँ, साठ हज़ार रुपये भीमराव अंबेडकर वाले सिक्के की कीमत यहाँ पर रखी गई है। उसके बाद यदि आपके पास पचास रुपये के ऐसे नोट है जो कि अशोक स्तंभ वाले नोट होते हैं पचास रुपये के, तो यदि आपके पास ये नोट मौजूद है तो आपको इस नोट के बदले अस्सी हज़ार रुपये तक जो है इसकी कीमत मिल सकती है। जी हाँ, अस्सी हज़ार रुपये तक आपको इस नोट की कीमत मिल सकती है। उसके बाद यदि आपके पास पाँच रुपये के ट्रैक्टर वाले नोट है, चाहे वो गांधी सीरीज़ के नोट हो या अशोक स्तंभ सीरीज़ के नोट हो, तो यदि आपके पास पाँच रुपये के ट्रैक्टर वाले नोट है तो यहाँ पर गांधी सीरीज़ वाले नोट की कीमत आपको मिलेगी पच्चीस हज़ार रुपये। लेकिन यदि आपके पास इसी में पाँच रुपये के ट्रैक्टर वाले नोट में ही अशोक स्तंभ वाले नोट है, जहाँ पर यहाँ पर अशोक स्तंभ की आकृति बनी होगी, तो अगर आपके पास वो वाले नोट है तो उसकी कीमत यहाँ पर आपको पचपन हज़ार रुपये एक नोट की कीमत यहाँ पर मिलने वाली। यदि आपके नोट का नंबर फैंसी हुआ तो आपको तीन लाख रुपए तक, तीन लाख पचास हज़ार तक मिल सकती है, यानी कि लगभग आपको साढ़े तीन लाख रुपए तक मिल सकता है यदि आपके नोट का नंबर जो है वो फैंसी हुआ। जी हाँ, यदि आपके नोट के नंबर फैंसी है तो आपको इतनी कीमत भी यहाँ पर मिल सकती है। जैसे कि सभी नोट के नंबर आप देख सकते हैं, इस नोट के नंबर उतने ज़्यादा फैंसी नहीं है, जैसे कि सात सौ छियासी हो गए, ट्रिपल वन, ट्रिपल टू या वन के बाद तीन चार जगह जीरो जीरो आ जा रहा है, तो वो सब फैंसी नंबर नोट हो जाते हैं और उसकी कीमत भी काफ़ी ज़्यादा मिलती है। उसके बाद यदि आपके पास वन रुपीज़ का कॉइन है नाइनटीन एटी फाइव वाला, तो यहाँ पर इस पर देख सकते हैं डायमंड का मिंट मार्क है, ये बॉम्बे मिंट का सिक्का है। लेकिन यदि आपके पास एच मिंट मार्क वाले सिक्के हैं, अगर एच मिंट मार्क वाले सिक्के हैं तो यहाँ पर आपको नब्बे हज़ार रुपये आपको मिलेगा इस सिक्के के लिए। जी हाँ, उन्नीस सौ पचासी वो एक रुपये के उन्नीस सौ पचासी वाले कॉइन के लिए। उसके बाद जो नेक्स्ट आता है वो है दस रुपये के नौ वाले नोट। यदि आपके पास दस रुपये के ऐसे नौ वाले नोट है तो यहाँ पर आप डायरेक्टली ये नौ वाले नोट को सेल कर सकते हैं सत्तर हज़ार रुपये पर पीस के हिसाब से। जी हाँ, सत्तर हज़ार रुपये आपको एक पीस की कीमत मिलेगी दस रुपये के जो नौ वाले नोट है। जी हाँ, चलिए अब मैं आपको बताता हूँ दूसरे नोट और सिक्कों के बारे में। उससे पहले मैं आपको अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर दे दे रहा हूँ। तो ये जो अभी आप स्क्रीन पे मोबाइल नंबर देख रहे हैं ये हमारा मोबाइल नंबर है। इस पे आपको कॉल करना है और WhatsApp पर आप मैसेज भी कर सकते हैं। तो इस नंबर में कई बार आपको WhatsApp पे मैसेज का ऑप्शन अगर नहीं मिलता है तो आप टेक्स्ट मैसेज कर सकते हैं, इनबॉक्स में जाकर आप मैसेज कर सकते हैं। ये आपको पता है होगा कि मैसेज कैसे करना है, तो उस तरीके से भी आपको मैसेज कर सकते हैं, या तो आप WhatsApp पर फ़ोटो भी सेंड कर सकते हैं। तो ये नंबर आप नोट कर लीजिए। चलिए बढ़ते हैं अगले नोट और सिक्कों की तरफ। उसके बाद अगला जो नोट आता है वो एक रुपये के ऐसे वाले नोट। यदि आपके पास एक रुपये के ऐसे वाले नोट है जिसमें कि यहाँ पर भारत सरकार लिखा हुआ होगा, तो आपको यहाँ पर इस नोट की मैक्सिमम कीमत जाती है सात लाख रुपए। जी हाँ, बहुत बड़ी कीमत है। ऐसे नोट में आपको मोंटेक सिंह अहलूवालिया के सिग्नेचर वाले नोट मिल जाएंगे, मनमोहन सिंह के सिग्नेचर वाले नोट मिल जाएंगे, शशिकांत दास के सिग्नेचर वाले नोट मिल जाएंगे। तो ये सभी वित्त सचिव के सिग्नेचर वाले नोट आपको इस एक रुपये में देखने को मिल सकते हैं। तो आप हमें कमेंट करके बताइए कि आपके पास जो नोट है उस पर किस वित्त सचिव का सिग्नेचर है। उसके बाद बात करते हैं दस रुपये के मोड़ वाले नोट। तो यदि आपके पास दस रुपये के ऐसे पीकॉक नोट है, यानी कि दस रुपये के मोड़ वाले नोट, तो यहाँ पर आपको जिसकी कीमत मिलेगी ये डिपेंड करती है मोड़ की संख्या पर। जैसे कि इस नोट में आप देख सकते हैं दो मोड़ की संख्या है तो इस नोट की कीमत है चालीस हज़ार रुपये। यदि आपके नोट में मोड़ की संख्या तीन है तो यहाँ पर आपको साठ हज़ार मिलेगा। लेकिन यदि आपके नोट में मोड़ की संख्या केवल एक है तो यहाँ पर आपको बीस हज़ार नहीं बल्कि एक लाख बीस हज़ार रुपये मिलेगा। जी हाँ, अगर आपके नोट में एक ही मोड़ की संख्या वाला नोट है जिसमें एक ही मोड़ बना हुआ है तो यहाँ पर आपको एक लाख बीस हज़ार रुपये इस नोट के मिल जाएंगे। उसके बाद यदि आपके पास श्री माता वैष्णो देवी श्राइन बोर्ड वाले सिक्के मौजूद है तो उसको भी आप यहाँ पर सेल कर सकते हैं। जी हाँ, माता वैष्णो देवी श्राइन बोर्ड वाले सिक्के की कीमत यहाँ पर इन लोगों ने तीन लाख रुपए रखी है, तो तीन लाख रुपए आपको मिल सकती है, चाहे वो पाँच रुपये वाले सिक्के हो या दस रुपये वाले सिक्के हो। तो यदि आपके पास इनमें से कोई भी सिक्का मौजूद है या नोट जो कि मैंने आपको वीडियो में बताया, तो आप इस नंबर पर कॉल करके बता सकते हैं, WhatsApp पर फ़ोटो सेंड कर सकते हैं और उसके बाद बायर खुद ही आपके एड्रेस पे जाके आपसे नोट और सिक्के खरीद लेगा। एड्रेस पे जाने से पहले कोई भी रजिस्ट्रेशन आपसे नहीं मांगा जाएगा, इसीलिए कोई भी किसी भी प्रकार की कोई एप्लीकेशन डाउनलोड करने की कोई आवश्यकता नहीं है। अगर कोई आदमी फ्रॉड लोग अगर आपको कॉल करके कुछ डाउनलोड करने के लिए बोलता है या एटीएम पिन वगैरह मांगता है या मोबाइल पे गए ओटीपी मांगता है, तो वो आप बिल्कुल भी शेयर मत कीजिएगा, ठीक है। तो मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में।
तो इसके लिए आपको वीडियो का डिस्क्रिप्शन ओपन करना है। ये बिल्कुल डिफरेंट प्रोसेस है। अगर आपने कोई प्रोसेस इस तरह का पहले किया है तो भी ये प्रोसेस को आप ज़रूर देखिए, क्योंकि ये उससे अलग है। तो यहाँ पर आपको वीडियो का डिस्क्रिप्शन ओपन करने के लिए ये जो आइकन दिख रहा है उस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस आइकन पर क्लिक करेंगे यहाँ पर डिस्क्रिप्शन ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको एक लिंक मिलेगा, अपना नंबर भेजें, तो उस लिंक पर आपको क्लिक करना है। और यदि आप हमसे बात करना चाहते हैं तो हमारे फेसबुक का लिंक भी आपको यहाँ पर मिल जाता है, तो उस पर आप हमसे बातचीत भी कर सकते हैं यदि आप किसी नोट और सिक्के के रिगार्डिंग बात करना चाहते हैं। तो यहाँ पर अगर आप अपना नंबर भेजे लिखा होगा, उसके नीचे एक ब्लू कलर का लिंक होगा, उस पर आपको क्लिक करना है। जैसे उस पर क्लिक करते हैं आपके सामने इस टाइप से पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको इंस्टॉल करें पे क्लिक करना है, उसके बाद इसको ओके करना है और ये डाउनलोडिंग स्टार्ट हो जाएगा। डाउनलोडिंग कंप्लीट होने के बाद आपको इसे ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको इसे इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद जब आप इसे ओपन करेंगे
तो आपको बताएगा कि लैंग्वेज सेलेक्ट कीजिए, तो जो भी आपका लैंग्वेज है वो सेलेक्ट कीजिए और उसके बाद इस टाइप से आपके सामने आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको एक हेड का आइकन दिखेगा, इस साइड कोने में आपको एक हेड का आइकन दिखेगा यहाँ पे, तो उस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर बोलेगा अपना मोबाइल नंबर दर्ज करें, तो यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है और उसके बाद अगला पे क्लिक करना है। उस जैसे ही क्लिक करते हैं उसके बाद आपको बोलेगा अपनी जन्म तिथि दर्ज करें। सॉरी, यहाँ पर जब आप क्लिक करते हैं तो उसके बाद आपके नंबर पे वेरिफिकेशन कोड आएगा जो कि इंटर करना होगा और उसके बाद बोलेगा अपनी जन्मतिथि दर्ज करें, तो जन्मतिथि इस तरह से दर्ज कर देना है। इस पे जैसे क्लिक करेंगे आपके सामने यहाँ पे कैलेंडर आ जाएगा, उसमें जन्मतिथि सेलेक्ट कीजिए और साइन इन करे पे क्लिक कर देना। उसके बाद आपको अपना नाम पूछा जाएगा आपका और जेंडर, आप पुरुष हैं महिला है जो भी है, उसको करने के बाद प्रयास सफल हुआ पे क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद आपका प्रोसेस जो है कंप्लीट हो चुका है, बायर के पास आपका नंबर चला गया। अब आपको क्या करना है, नोट और सिक्के की फ़ोटो बायर के पास भेजने के लिए आपको यहाँ पर जो है प्लस का आइकन दिख रहा है यहाँ पे बीच में, तो उस पर क्लिक करके आप अपने नोट और सिक्के की फ़ोटो अपलोड कर सकते हैं। और उसके बाद आपको इसको जो है ओपन करना है। दस पंद्रह दिन आपको इसको चेक करना होगा क्योंकि दस पंद्रह दिन टाइम लग सकता है सेल होने में। देखिए इनको अर्जेंट रिक्वायरमेंट तो है, लेकिन बहुत सारे लोगों के मैसेज जाएंगे तो थोड़ा टाइम तो लगेगा कलेक्ट करने में, तो इसीलिए यहाँ पर जो है आपको थोड़ा सा वेट करना है और डेली आपको ओपन करके चेक करना है कि आपका जो है ये पोस्ट कहाँ तक पहुँचा। यहाँ पर आपको पोस्ट अभी ज़ीरो दिख रहे हैं, लेकिन यदि आप अपने सिक्के और नोट की फ़ोटो अपलोड करेंगे तो यहाँ पर आपको पोस्ट की संख्या दिखने लगेगी।